जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और स्वागत है आप सबका world cup special cricket Kahani में। दोस्तों, इस बार ICC वर्ल्ड कप की रीच ग्लोबल लेवल बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। इसी कोशिश में ICC ने वर्ल्ड कप ट्रॉफी को स्पेस में भेजा, जिसे पूरी दुनिया के मीडिया ने कवर किया है। सत्ताईस जून को ICC ने ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 के ठीक सौ दिन पहले टूर्नामेंट का schedule लॉन्च किया। ये schedule आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है, आराम से पढ़ लेना। अभी बात करते हैं इस schedule के कुछ खास पॉइंट्स की। Point number one, team India की ट्रैवलिंग। टीम इंडिया अपना पहला मैच आठ अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चेन्नई में खेलेगी। फिर टीम जाएगी दिल्ली में, जहां ग्यारह अक्टूबर को अफगानिस्तान के खिलाफ मैच खेलना है। फिर पंद्रह अक्टूबर को हम सबका फेवरेट इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच अहमदाबाद में होगा। अहमदाबाद के बाद टीम इंडिया उन्नीस अक्टूबर पुणे में भिड़ेगी नागिन डांस एक्सपर्ट बांग्लादेश से। बाईस अक्टूबर को हमें न्यूजीलैंड के खिलाफ खेलना है धर्मशाला में, जहां का ठंडा वेदर पेसर्स को बहुत सूट करता है और न्यूजीलैंड तो वर्ल्ड कप में हमारे पीछे हाथ धो के पड़ा हुआ है। उनतीस अक्टूबर को इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का मैच है नवाबों के शहर लखनऊ में। फिर दो नवंबर को इंडिया वर्सेस क्वालिफायर दो का मैच है मुंबई में। इसके बाद पाँच नवंबर वो इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका का मैच कोलकाता में होगा और फिर भारत अपना लीग का आखिरी मैच ग्यारह नवंबर को खेलेगा बेंगलुरु में क्वालिफाइड टू के अगेंस्ट। इस हिसाब से टीम इंडिया पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा ट्रैवल करने वाली टीम बन जाएगी। इसका फ़ायदा यह है कि हर सिटी को टीम इंडिया का मैच देखने को मिलेगा, तो वहीं ट्रैवल फैटीग का भारी नुकसान भी हो सकता है। पॉइंट नंबर दो, पाकिस्तान का भिंडी रोना। पाकिस्तान की डिमांड थी कि उनके मैचेस अहमदाबाद, चेन्नई और बेंगलुरु के फ्लैट पिचेस पर ना हो, क्योंकि ये पिच बैट्समैन फ्रेंडली माने जाते हैं। लेकिन ICC ने पाकिस्तान की एक भी रिक्वेस्ट ना मानते हुए schedule में कोई चेंज नहीं किया। अब पाकिस्तान का कहना है कि जानबूझकर उन्हें फ्लैट पिच दिए जा रहे हैं। पॉइंट नंबर तीन, Ahmedabad is the new cricketing capital of India. जी हाँ दोस्तों, नरेंद्र मोदी स्टेडियम के रिनोवेशन के बाद से ही स्टेडियम ने मुंबई के वानखेड़े और कोलकाता के ईडन गार्डन स्टेडियम का दबदबा कम कर दिया है। अब इस स्टेडियम को ज़्यादा से ज़्यादा और इंपॉर्टेंट मैचेस मिलने लगे हैं। वर्ल्ड कप 2023 का फाइनल भी अहमदाबाद में ही होगा और सबसे ज़्यादा ज़रूरी मैच इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच भी नरेंद्र मोदी स्टेडियम में ही होगा। तो अहमदाबाद वालों के डबल मजे हो गए। 2011 से हर बार होस्ट कंट्री ही वर्ल्ड कप जीती है, तो आपको क्या लगता है इस बार कौन सी कंट्री वर्ल्ड कप जीतेगी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए।